iLawTalks चैनल पर आप सभी लोगों का मैं डॉक्टर इरशाद खानम एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। मित्रों, आज की वीडियो में हम ये देखेंगे कि अगर कोई परिवहन अधिकारी है, आरटीओ ऑफिसर है और वो कोई गलती करता है तो क्या कोई ऐसी विधि है जहाँ आप उसको दंड दिलवा सकते हो? क्या परिवहन अधिकारी गलती करे तो उसको दंड दिया जाएगा? इसी विषय पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। भारत में मोटरयान अधिनियम 1988 लागू है और इस अधिनियम में वर्तमान में मोटर यान संशोधन अधिनियम 2019 में बहुत सा संशोधन किया गया है और इस संशोधित अधिनियम को 1 अप्रैल 2021 से प्रभावशाली बनाया गया है। यानी कि अब हमारे यहाँ पर जो अधिनियम लागू है वह मोटर यान अधिनियम, वह 2019 में जो संशोधन किया गया है वो संशोधित अधिनियम जो है वो प्रभावशाली है 1 अप्रैल 2021 से। इस अधिनियम के अंतर्गत अगर राज्य सरकार या केंद्रीय सरकार किसी अधिकारी को बनाए गए लागू नियमों को पालन करवाने के लिए नियुक्त करती है, यानी राज्य सरकार या केंद्रीय सरकार किसी अधिकारी को इसलिए नियुक्त करती है कि वह मोटरयान अधिनियम के द्वारा जो नियम बनाए गए हैं उनका पालन करे या उन नियमों का पालन करवाए, उनको इसलिए नियुक्त किया गया है। एवं ऐसे अधिकारी इन नियमों का अगर उल्लंघन करता है या जानबूझकर अनदेखा करता है तब ऐसे अधिकारी के खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है। और ये प्रावधान कहाँ किया गया है? मोटर यान अधिनियम जो 1988 दे रखा है उसकी धारा 210 खा के अंतर्गत। अगर परिवहन अधिकारी किसी योग्य व्यक्ति को लाइसेंस नहीं देता है, परमिट जारी नहीं करता है या गाड़ी का रजिस्ट्रेशन नहीं करता है या अवैध वाहन का चालान नहीं काटता है या जानबूझकर भारी गाड़ियों को जाने देता है, ये सारे जितने भी हैं अधिनियम के नियमों का अगर वो उल्लंघन करता है तब उसके खिलाफ क्या कार्रवाई हो सकती है। अब हम मोटरयान अधिनियम 1988 की धारा 210 खा के विषय में जानते हैं, लेकिन मैं आपको धारा 210 जो है वो पूरी बता रही हूँ और उसके बाद जो है 210 खा को हम इसी में से समझ लेंगे।
210 धारा क्या कहती है? दोष सिद्धि संबंधी सूचना का न्यायालय द्वारा भेजा जाना। प्रत्येक न्यायालय जिसके द्वारा कोई ऐसे व्यक्ति जो चालान अनुज्ञप्ति धारण किए हुए हो, इस अधिनियम के अधीन किसी अपराध के लिए या ऐसे किसी अपराध के लिए जिसके किए जाने में मोटर यान का उपयोग किया गया था, दोष सिद्ध किया गया है तो उसकी सूचना का उस अनुज्ञापन प्राधिकारी को देगा जिसने वो चालन अनुज्ञप्ति दी थी और ख उस अनुज्ञापन अधिकारी को देगा जिसके द्वारा उस अनुज्ञप्ति का अंतिम बार नवीनीकरण किया गया था। और ऐसी प्रत्येक सूचना में अनुज्ञप्ति धारक का नाम और पता, अनुज्ञप्ति की संख्या, उसके द्वारा दिए जाने की तारीख और उसके नवीकरण की तारीख, अपराध का स्वरूप और उसके लिए दिया गया दंड और ऐसी अन्य विशिष्टतियाँ जो है वो उसके अंतर्गत विहित होंगी, यानी कि लिख कर देगा। साधारण शब्दों में कहें तो अगर कोई प्राधिकारी मोटरयान अधिनियम 1988 के अंतर्गत बनाए गए किसी भी लागू नियम का उल्लंघन करता है या अपने कर्तव्य का पालन नहीं करता है, तब ऐसे अधिकारी को अधिनियम की धारा 210 खा के अंतर्गत दंडित किया जाएगा। और दंड क्या होगा? उपरोक्त धारा के अंतर्गत अपराध सिद्ध होने पर अधिकारी को जिस अपराध के लिए जो जुर्माना होगा, उससे दुगने दंड का दायी होगा। अब कौन से अपराध? मान लो परमिट जारी नहीं कर रहा, पर बिना परमिट की गाड़ी चलाने वाले पे जितना जुर्माना होगा, उससे डबल जुर्माना उस अधिकारी पर होगा। तो जो जो भी अपराध हो मतलब जो भी अपराध है और वो अधिकारी वो कार्य को नहीं कर रहा है तो पीड़ित व्यक्ति को उस अपराध के लिए जितना भी जुर्माना भरना होगा, उससे डबल जुर्माना उस अधिकारी को भरना होगा। अर्थात इसको ऐसा समझ ले कि बिना हेलमेट की गाड़ी चलाने वाले व्यक्ति पर एक हज़ार रुपये तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। अगर वह ऐसे व्यक्ति का चालान नहीं काटता है, तब वहाँ तैनात परिवहन अधिकारी पर दो हज़ार रुपये तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। तो मित्रों, अगर कोई परिवहन अधिकारी है और वो गलती करता है तो उसको भी दंड दिया जा सकता है और उसको दंड दिया जाता है कहाँ पर? जो मोटरयान अधिनियम है उसकी धारा 210 खा के अंतर्गत। तो ये वीडियो भी आपके लिए उपयोगी होगा, ऐसी आशा है। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, अधिक से अधिक इसको शेयर करें। मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।